गुड मॉनिंग स्टुडेंट्स आज हम लोग हरेयरिकल इनहरिटेंस पढ़ेंगे हमारे पास जो पास टाइप के इनहरिटेंस थे जिसमें अब तक हम लोग सिंगल पढ़ चुके हैं मल्टी लेवल इनहरिटेंस पढ़ चुके हैं आज हम हरेयरिकल इनहरिटेंस पढ़ेंग वाकि सब उसकी क्या होगी सब्सक्लास होगी। इसका एक छोटा से एक्जाम्पल आप अपने घर के अंदर देख सकते हैं। आपका जो फैमली स्ट्रक्चर है वो एक हरारिकल स्ट्रक्चर को फॉलो करता है। जैसे आपके ग्रेंट पारिंट्स होंगे, उनके चाइल्ड होंगे, चाइल्ड के आप चाइल्ड हैं। इसका मतलब क्या है? देखिए एक टाइप का हरारिकल रिलेशन्शिप क्रियेट कर रहा है। दिखना है आपको। एक फाइदर के दो लड़के, उनके दो या तीन तो देख रहा है, यह एक हरारिकल रिलेशन्शिप को फॉलो करता है आपका फैमिली स्ट्रक्चर और इसमें क्या होता है? एक ही रूट होता है। ठीक है? आप इसको थुड़ा ऐसे समझ लीजे कि आपने गर ट्री देखा ह नीचे क्या होंगी? उसकी ब्रांचेज होंगी. तो हीरेकल रिलेशन्शिप में एक क्लास ऐसी होती है जो किसको दिनोट करती है? ऐसा सुपर क्लास बेस क्लास ठीक है? और उनकी उसकी क्या होती है? एक से अर्धिक सब क्लास होती है. तो तो इसलोग अगर आप फीगर भी देखें तो उसमें A is a super class है और बाकी क्या है उसकी? यह B, C and D. These are the subclass. इसका example देखते हैं हम लोग इसका implementation. Now, सबसे पहले देखें हमने एक क्लास है जिसका नाम क्या है? वन ओपलस इंडिकेट्स पब्लिक स्च्छन और वाइट फंक्शन वन इस नेम अब बैसिकली फंक्शन और विच रिटर्स नो वैल्यू और इसका कोई रिटन टाइप भी नहीं है. कोई रिटन नहीं कर रहा व लिए देखें हरार्य कल बैसे एक हमारी बाखी क्या है असकी सब क्लास है तो अगर आप इसको देखें तो क्लास 2 में अच्छाज 2 और आ गया है और यह function 1 इसमें भी आ गया है यानि class 2 के पास function 2 भी है और function 1 भी है और class 3 के पास function 3 भी है और function 1 भी है अब इसी को हम लोग code के थ्रूँ implement करके देखते हूं यह class 1 है जिसमें public section में function 1 defined है class 2 है उसको one class को क्या कर रहा है इनहरेट कर रहा है publicly इसके public section में function 2 defined कर रखा है और function 1 क्या होगा यहाँ इसके class 2 के public section में आ जाएगा class 3 देखिए इसने भी किसको इनहरेट कर रखा है one class को इनहरेट कर रखा है इसके public section में एक function defined है वो क्या कर रहा है function 3 defined है और वहां से class 1 को इनहरेट कर रहा है तो function 1 भी क्या होगा यहाँ पर available हो जाएगा तो यह हमने hierarchical relationship से बनाया अब इसका implementation देख रहा है main program के अंदर सबसे देखिए T3 के पास function 1 भी आ गया है और उसके पास फुद का function 3 भी है तो इस तरीके से वो क्या कर रहा है hierarchical relationship को अप्लाई करके inheritance परफॉम कर देखिए तो इस तरीके से इस example में hierarchical inheritance को follow किया गया एक दूसरा example देखते हैं हम लो अब देखिए यहां पर एक हमारी class A define है इसके अंदर दो data member है public section में x and y और get data एक नाम का method जो क्या करेगा इसमें input provide करेगा class B and class C यह दोनों आपकी classes define है और जो किसको inherit कर रहे हैं class A को inherit कर रहे हैं hierarchical relationship बना रही है इसमें product नाम का function और इसमें sum नाम का function है ठीक है यानि कि जब भी inherit करेगा तो यह तीनों चीजे कहां आ जाएंगी इसके पास भी available हो जाएंगी और यह तीनों चीजे class B के पास भी available हो जाएंगी implementation देखते हैं हम लोग यह class A define है जिसके अंदर दो data member है और यह get data से हम क्या कर रहे हैं इसके अंदर प्रॉडक्ट नाम का function define है जो क्या कर रहा है और यह एक्स वाइलू कौन सी है class A की वैल्यू जो यहां पे available है class C उसने भी एक class को inherit कर रखा है यहां पर sum function define है और xy को क्या कर रहा है sum करके display कर रहा है main function में देखते हैं हम लोग हमने देखिए class B का object बनाया और class C का object बनाया अब obj1 से हमने क्या किया get data call किया तो x and y obj के x और y data member में value क्या होगी input होगी और product में product से उनका multiplication करके display करेगा इसी तरीके से obj2 से get data call किया तो obj2 के जो xy data member है उसमे value store करेगा office sum function से उन्ही को sum करके result produce करेगा देखिए inter value of x and y 2 and 3 that is the product is 6 inter the value of x and y sum के लिए तो 2 and 3 input किया तो क्या है 5 next एक example और देखते हैं यहां देखिए क्या है site एक class है जिसके अंदे protected member l define है और एक function है इसमे that is a set values जो भी value देंगे वो l में store करेगा और चुकिए public section में है ठीक है square एक function है जो क्या करता है square value generate करके इसे देखिए class side एक protected member है L और उसके पास एक function है that is a set value जब भी value पास करेंगे L में store करेगा एक class square है जिसके अंदर एक function define है sq नाम का जो square निकालेगा और return करेगा वह value को एक function एक class हमारी cube जो क्या करेगा जो भी इस data member की value होगी उसका cube निकालके return करेगा यह भी public section define है तो यह protected and set value यहां पे भी available होगी और यहां पे भी available होगी इसके separate data members हो जाएंगे implementation देखते है side नाम की class है protected में L define है public में set value define है जो भी value देंगे x में store होगी उसके बद square नाम की class है जो side side function को क्या side class को क्या कर रही है तो यह हमारा protected data member भी यहां आ जाएगा protected section में outside the class नहीं access होगा और जो भी value होगी उसको return करके sq function के थूँ हम लोग return करा लेंगे इसी तरीके से cube नाम की class बनाई है जो side class को क्या कर रही है inherit कर रही है इसमें हमने कब नाम का एक function बना रखा है जो क्या कर रहा है L की value को multiply करके return कर रहा है main function में आते है square का object बनाया value set की set values से उसके बाद हमने s.sq call किया जो भी value होगी 10 उसको multiply करेगा यानि कि square निकाल के return करेगा फिर दूसरा object बनाया cube का c उससे value set की अब क्या कर रहा है c.cub जो भी value है तीम बार multiply करके cube करके उसको return करेगा और display करा देगा देख सकते है the square value is hundred ten into ten or cube value is eight thousand twenty into twenty into twenty that is a eight thousand एक example और देखते हैं अब देखें यहां पर थमेंसा बड़ा example है ताकि आपके concept और भी clear हो एक class बनाई हमने sports इसके अंदर देखें दो data member है जो कैसे है private section में define है और एक data member है captain name जो protected define है यानि की इसको inherit करेंगे तो यह child class में protected section में available हो जाएगा अगर हम public inheritance करते हैं उसके बाद हम क्या कर रहे है set player coach name की value set कर रहे है captain name की value set कर रहे है और उसके बाद तीनों की value क्या कर रहे है इसको हम extract भी कर रहे है और यह सब public section में define है आगे देखते हैं इस class को कौन को रहे है एक होकी नाम की class है एक cricket नाम की class है और एक football नाम की class है ठीक है और यह football भी दो classes है जो football class को inherit कर रहे है एक hierarchical relationship है पहला कौन सी है junior football team दूसरा senior football team आगे देखते हैं यह सब हमारे पास यहां भी available हो जाएंगे और यहां भी available हो जाएंगे इसी तरीके से यह सब यहां भी available होंगे यह यहां भी available होंगे और यह यहां भी available होंगे लेकिन जो protected data member है वो आपका यहां भी होगा यहां भी होगा यहां भी होगा यहां भी उगा और यहां भी लेकिन यह दो दो डेटा मेंबर हैं यह आपके कहीं नहीं अवलेबिल हुगे कि वहले स्पोर्ट्स क्लास के अंदर ही अवलेबिल हुगे के मिट देखें को स्क्राइब इस यहां बना रखें ठीक है और इसकी अउसे देंगे तो सब अब उसके बाद हमने टोटल प्लेयर सेट कर दिये है तिक अब हमने होगा इसके बाद हमने टोटल प्लेयर सेट कर दिये अब हमने होकी नाम की क्लास बनाई जो किसको इनरेट कर रही है स्पोर्ट्स क्लास को इसी तरह ट्रिकेट नाम की क्लास बनाई वो भी स्पोर्ट्स क्लास को इनरेट कर रही है अब यह जो जूनियर फुट्बाल टीम बनाई हो किसको इनरेट कर रही है फुटबॉल क्लास को इस तरीखे से हमने पूरा हरेरिकल रिलेशनशिप बना लिया है अब इसी का इंप्लिमेंटेशन देखते हैं हम लोग जूनियर फुटबॉल टीम इसका object बनाया है, set capital name से value set कर रहा है, set coach name से, set total player से हमने प्लेयर से कर दिये, उसके बाद हमने क्या किया, get function call किया, get capital name, captain का name, coach का name, और उसका number of play इसे हां पर डिस्पले करा दी है अब उसके बाद देखिए हमने एक दूसर अब्जिक्ट बनाया है सेट फुटबॉल टीम का वही फंक्शन कॉल कर रहा है चुकि वहाँ पर अबलेबिल होंगे अब आप देखिए हमने पहले में यह पहले में यह पहले में यह पहले और यह हमारे दूसरे अब्जेट का उट्पुट है तो इस तरीके से हम लोग ने आज हरारिकल रिलेशनिशिप देखा काफी सारे एक्जम्पल बताए हैं बहुत ध्यान से पढ़िए हैं और यह आपका कुछ रिफ्रेंसेस हैं आप इसको यूज करके और भी बहुत कुछ पढ़ सकते हैं झाल